नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 5 जुलाई शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। बजट सत्र के दूसरे दिन भी विपक्ष का विधानसभा में जोरदार हंगामा देखने को मिला। शून्यकाल में कांग्रेसी विधायक हरिमोहन शर्मा, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली और पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा पर मुकदमे का मुद्दा उठाया। शर्मा ने कहा कि सरकार के इशारे पर दमन ठीक नहीं है। वहीं नेता प्रतिपक्ष के बोलने के दौरान कांग्रेस विधायकों के हंगामे पर खाद्य मंत्री ने तंज कसा। उन्होंने कहा कि कांग्रेसी जूली को नेता नहीं मान रहे, डोटासरा अलग से अपनी चलाना चाहते हैं। हंगामा बढ़ता देख स्पीकर ने विधानसभा की कार्रवाई आधे घंटे के लिए स्थगित कर दी है। इससे पहले डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के इस्तीफे की खबर के बाद सदन में उनके विभाग से जुड़े कामों की जिम्मेदारी दो मंत्रियों को दी गई। कार्रवाई शुरू होते ही विपक्ष के कुछ विधायकों ने शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के डीएनए वाले बयान का मुद्दा उठाना चाहा, लेकिन स्पीकर वासुदेव देवनानी ने अनुमति नहीं दी। इसके बाद शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के सवाल का जवाब देने के लिए खड़े होते ही विपक्ष ने हंगामा और नारेबाजी शुरू हो गई। प्रदेश के कॉलेज में एडमिशन के लिए लास्ट डेट्स में बदलाव कर दिया गया है। पहले स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर के लिए 3 जुलाई तक आवेदन कर सकते थे, लेकिन 10 जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। कॉलेजों द्वारा आवेदन पत्रों के ऑनलाइन सत्यापन की तिथि 13 जुलाई रहेगी। अंतिम वरीयता सूची व प्रतीक्षा सूची का प्रकाशन 15 जुलाई को होगा। अभ्यर्थी कॉलेज में दस्तावेज सत्यापन के बाद ई मित्र पर 18 जुलाई तक शुल्क जमा करा सकेंगे। विद्यार्थियों की पहली सूची का प्रकाशन 19 जुलाई को होगा और विषय आवंटन 20 जुलाई को होगा। पूर्व में जारी कार्यक्रम में परिवर्तन के बाद अब 22 जुलाई से शिक्षण कार्य शुरू होगा। 10 जुलाई तक आवेदन करने के बाद 13 जुलाई तक फॉर्म की जांच होगी। वेटिंग लिस्ट 15 जुलाई को प्रकाशित होगी। एडमिशन वाले स्टूडेंट्स की लिस्ट 19 जुलाई से शुरू होगी और 20 जुलाई को विषय आवंटित होंगे। नीट परीक्षा को रद्द करने की मांग को लेकर युवा कांग्रेस ने राजस्थान में सभी संभाग स्तर पर रेल रोको आंदोलन कर विरोध जताया। इस क्रम में राजस्थान युवा कांग्रेस के अध्यक्ष विधायक अभिमन्यु पूनिया ने जयपुर के गांधीनगर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन को रोकने का प्रयास कर विरोध दर्ज करवाया। विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने अभिमन्यु पूनिया समेत अनेकों युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान पूनिया ने कहा कि नीट परीक्षा को रद्द करने को लेकर राजस्थान में सभी संभाग स्तर पर रेल रोकने का काम युवा कांग्रेस ने किया है। देश में नीट को लेकर न सिर्फ विपक्ष बल्कि खुद सैकड़ों हजारों छात्र सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं। सरकार अपना हठधर्मी रवैया अपनाए हुए है। प्रधानमंत्री कह रहे हैं हम ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए कदम उठा रहे हैं। हमारी मांग है कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को जिम्मेदारी लेते हुए नैतिक आधार पर इस्तीफा देना चाहिए।
हरियाणा के हिसार में Hisar Delhi national highway number 9 पर डीपीएस स्कूल बस ने वाहनों को टक्कर मार दी। बताया जा रहा है कि बस बारिश में काफी तेज चल रही थी। बस ने पहले दो से तीन वाहनों को टक्कर मारी, जिसके बाद एक बाइक सवार इसकी चपेट में आ गया। बाइक सवार की हालत गंभीर बताई जा रही है। जिस वक्त हादसा हुआ बस में 40 स्कूली बच्चे सवार थे। भीड़ ने मौके पर ही ड्राइवर को पकड़ लिया, उसके साथ मारपीट की गई और पुलिस को बुलाया गया। मौके पर जमा लोगों ने बताया कि ड्राइवर नशे में था और तेज गति से बस चला रहा था। यह हादसा नेशनल हाईवे पर गांव मयड़ के पास हुआ। बच्चों को दूसरे वाहन में स्कूल भेजा गया। वहीं ड्राइवर का कहना है कि बस के ब्रेक फेल हो गए थे। बता दें कि इससे पहले भी निजी स्कूल की लापरवाही सामने आ चुकी है। सदर पुलिस मामले की जांच कर रही है। रेलवे सुरक्षा बल अब स्टेशनों और ट्रेनों में यात्रियों को सुरक्षा के खुशनुमा माहौल भी देगी। जी हां, पढ़ने में ये भले ही अजीब हो, लेकिन उत्तर पश्चिमी रेलवे के आरपीएफ प्रमुख आईजी ज्योति कुमार सतीजा ने चारों मंडलों के कमांडेंट को यात्रियों के मन में आरपीएफ की छवि बदलने के लिए कहा है। उन्होंने कहा कि पुलिस की सख्त और कई जगह गलत छवि की वजह से लोग पुलिस को सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं। ऐसे में अब हमें अपनी फोर्स की इस तरह की छवि को सुधारना है। इसके लिए उन्होंने दिवाली, होली, स्वतंत्रता, गणतंत्र दिवस, गणगौर सहित राजस्थान के प्रमुख त्योहारों पर आरपीएफ के जयपुर सहित सभी बड़े स्टेशनों पर तैनात जवानों को विशेष ड्रेस पोशाक पहनने के निर्देश दिए हैं। वहीं दिवाली, रक्षाबंधन जैसे त्योहारों पर स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर रंगोली सजावट के लिए भी कहा है। इसके साथ ही विशेष आयोजनों और त्योहारों पर स्टेशन आने जाने वाले बच्चों को चॉकलेट, मिठाई आदि बांटने के लिए कहा है। राजधानी जयपुर के ग्रेटर और हेरिटेज नगर निगम को एक किए जाने के राज्य सरकार के फैसले का विरोध शुरू हो गया है। सांगानेर विधानसभा में जयपुर जिला अध्यक्ष आर आर तिवारी और नगर निगम ग्रेटर नेता प्रतिपक्ष राजीव चौधरी ने ग्रेटर निगम पार्षदों के साथ बैठक की। सभी पार्षदों ने एक स्वर में कहा कि राजस्थान सरकार के इस फैसले का विरोध किया जाएगा। सरकार यदि नहीं मानती है और दोनों निगम को एक करती है तो स्वायत्त शासन विभाग का घेराव किया जाएगा। पार्षदों ने कहा कि छोटे वार्ड होने से विकास कार्य सही से होते हैं। बैठक में नेता प्रतिपक्ष राजीव चौधरी ने कहा कि ग्रेटर नगर निगम के अधिकारी कांग्रेस पार्षदों के साथ सौतेला व्यवहार कर रहे हैं। दौसा जिले के महुआ के अस्पताल रोड स्थित एसबीआई बैंक की शाखा में एक अज्ञात बदमाश बैंक कर्मी बनकर पेंशन लेने आई वृद्ध महिला को झांसा देकर दो तोला सोने के टॉप्स लेकर फरार हो गया। महेंद्र सिंह धाकड़ ने महुआ थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि उनकी मां गौमती देवी पेंशन के पैसे लेने छोटे भाई राजेश के साथ एसबीआई बैंक गई थी। नीचे मित्र पर किसी कारण से पेंशन के रुपए नहीं निकले तो मां को मित्र पर छोड़कर राजेश फोटो बनवाने बाजार चला गया। इस दौरान वहां खड़े शख्स खुद को बैंक कर्मी बताकर महिला को पेंशन के पैसे दिलवाने का बोलकर बैंक ले गया और कहा कि कैश पर बैठी महिला जेवर देखकर आपके वृद्धावस्था पेंशन के पैसे नहीं देगी। महिला ने उसे दोनों टॉप्स दे दिए। इसके बाद युवक महिला को लाइन में लगाकर रफू चक्कर हो गया। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज निकालकर युवक को तलाश किया, लेकिन उसका कोई पता नहीं लगा।
झालावाड़ राजकीय हीरा कुंवर बाद जनाना चिकित्सालय में आए दिन स्टाफ की लापरवाही सामने आ रही है। अब डिलीवरी के बाद दो बच्चों की अदला बदली हो गई, जिसके बाद वहां हंगामा हो गया। दो घंटे तक जनाना स्टाफ को पता तक नहीं चला। जब परिजनों ने पैर पर लगे टैग देखा तो माता पिता का नाम अलग होने के बाद जनाना अस्पताल के स्टाफ को अवगत करवाया तो आनन फानन में बच्चे वापस जिसके थे उन्हें दिए गए। निशिका ने बताया कि एक बजे उसकी डिलीवरी हुई, हमें लड़का दे दिया जबकि हमारी लड़की थी। बाद में पता चला तो अस्पताल वालों को बताया, फिर वापस अदला बदली की गई। वहीं पनवाड़ के बच्चे के पिता दीपचंद ने बताया कि मुझे लड़की दे दी गई थी, दो घंटे बाद वापस लड़का दे दिया। अधीक्षक डॉक्टर रविंदर मीना ने कहा कि पूरी घटना की जांच की जाएगी, जो भी दोषी होगा उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। जोधपुर जिले के महामंदिर पुलिस को बाइक चोरों के विरुद्ध बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने बीते चार महीने में साठ बाइक चोरी का खुलासा करते हुए दो चोर और दो चोरी की बाइक खरीदने वालों को गिरफ्तार किया है। बाइक चुराने वाले दोनों चोर बड़े शातिर हैं। अपने गांव से प्राइवेट बस में बैठकर जोधपुर आते थे और यहां भीड़भाड़ वाली जगह पर बाइक चुराकर बाइक से गांव चले जाते। वहां किसी को औने पौने दाम पर बाइक बेच देते थे। ये सब अय्याशी और नशे के लिए करते थे। पुलिस ने फलौदी के बीकमकोर निवासी 25 वर्षीय कुशाल दमामी और 20 वर्षीय राकेश वाल्मीकि को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने दोनों के पास से 12 बाइक बरामद की। इनकी निशानदेही पर खरीदार क्रिमसरिया कला निवासी 22 वर्षीय प्रेमाराम भाकर और औसिया निवासी 24 वर्षीय केवलराम जाट को पकड़कर इनसे आठ बाइकें बरामद की हैं। अब इनसे और पूछताछ की जा रही है। जयपुर में एक बॉयफ्रेंड द्वारा युवती से रेप का मामला सामने आया है। झूठ बोलकर मिलने बुलाकर आरोपी बॉयफ्रेंड ने उसके साथ दुष्कर्म किया। विरोध करने पर शादी का वादा करने की कहकर धोखा दिया। फट्टा बस्ती थाने में 19 साल की युवती ने दी रिपोर्ट में बताया कि करीब चार महीने पहले उसकी मुलाकात एक शादी प्रोग्राम में सनी से हुई थी। मोबाइल कॉल पर दोनों की बातचीत होने पर दोस्ती हो गई। सनी ने उसे प्रेम जाल में फांस लिया। पंद्रह जून को झूठ बोलकर मिलने के बहाने बुलाया। मिलने जाने पर आरोपी ने जबरन रेप किया। विरोध करने पर शादी का वादा किया। शादी का झांसा देकर 10 से 12 दिन तक उसके साथ देह शोषण करता रहा। शादी करने के कहने पर मना करने पर धोखे का पता चला। पुलिस ने पीड़िता का मेडिकल करवाकर जांच शुरू कर दी है।